नमस्कार साथियों, एलएम Geography के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी साथियों का स्वागत, अभिनंदन, welcome. सभी को राम राम, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं RAS की तैयारी कैसे करें, क्योंकि RAS राजस्थान की सबसे प्रतिष्ठित सर्विस के रूप में जानी जाती है और प्रत्येक युवा जो कंपटीशन की तैयारी कर रहा है या फिर वह अपने शैक्षणिक गतिविधियों में इन्वॉल्व रहता है तो कई बार वह RAS अधिकारियों से वह मिलता है, प्रशासनिक अधिकारियों से वह मिलता है या प्रशासनिक अधिकारियों के बारे में उनके वक्तव्य को सुनता है तो उसके मन में भी RAS बनने का एक सपना होता है। और राजस्थान का प्रत्येक युवा जो ग्रेजुएशन करता है और ग्रेजुएशन करने के बाद वर्तमान के इस प्रतियोगी परीक्षा के युग में RAS का सपना संजोए हुए होता है कि मुझे RAS बनना है, मुझे RAS की तैयारी करनी है या मैं RAS की तैयारी कर रहा हूं। इस तरह से प्रत्येक युवा के मन में, दिमाग में और यहां तक कि उसकी वाणी में इन शब्दों को सुना जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहले तो RAS है क्या? RAS राजस्थान प्रशासनिक सेवा, जो कि राजस्थान की सबसे प्रतिष्ठित सेवा में एक है, सर्विस में एक है। और RAS के जो एग्जाम्स हैं वह राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं। अब जब प्रत्येक युवा का, प्रत्येक विद्यार्थी का जो तैयारी कर रहा है या तैयारी करने की सोच रहा है, उसका पहला सपना होता है, वह होता है प्रशासनिक अधिकारी का। हालांकि मेडिकल फील्ड, इंजीनियरिंग फील्ड और अन्य कई सेक्टर हैं जहां पर युवा अपनी योग्यता का, अपनी दक्षता का जो है लोहा लेते हुए या दक्षता को, तकनीकी को जो है दिखाते हैं। लेकिन डॉक्टर, इंजीनियर बनने के बावजूद भी युवाओं का जो एक सपना होता है वह एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में होता है कि मुझे एक प्रशासनिक अधिकारी बनना है।
तो इसके लिए RAS की तैयारी कैसे करें, यह सभी युवाओं का सबसे पहला प्रश्न होता है। और मेरे से कई जब युवा मिलते हैं जो तैयारी कर रहे हैं या जो तैयारी करना चाहते हैं, उनके कई बार प्रश्न भी जो है मुझे पूछे जाते हैं, Social Media के माध्यम से मुझे कमेंट्स भी किए जाते हैं कि सर मैं RAS की तैयारी करना चाहता हूं, क्या करूं, RAS की तैयारी कैसे करूं, RAS की तैयारी कहां से करूं। तो इसके लिए आज मैं इस वीडियो या क्लास के माध्यम से पूरा बताने वाला हूं कि हम RAS की तैयारी क्यों करें, कैसे करें, कहां से शुरू करें और किस प्रकार से करें, ताकि जितनी भी आपके दिमाग में RAS एग्जाम को लेके भ्रांतियां हो सकती हैं, प्रश्न हो सकते हैं या कुछ डाउट्स हो सकते हैं, वह सभी एकदम क्लियर हो जाएंगे। और साथ ही आपको यह क्लास, यह वीडियो RAS की तैयारी करने के लिए मार्ग प्रशस्त भी करेगा और आपकी सफलता का एक सूत्रधार भी बनेगा। तो इसीलिए किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा कोशिश तो कर, तू जरा कोशिश तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर, तू जरा कोशिश तो कर, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो अब सबसे पहले तो जब हम RAS की तैयारी के बारे में सोचते हैं तो RAS की तैयारी करने से पहले या RAS की तैयारी शुरू करने से पहले हमें क्या करना है उसको समझना है, और दूसरा RAS की तैयारी कौन कर सकता है या RAS की तैयारी कब शुरू करनी चाहिए, इसके बारे में हम पहले डिस्कस करेंगे और उसके बाद RAS की तैयारी कैसे करें इस पर हम लोग बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि RAS परीक्षा के लिए जो योग्यता रखी गई है वह रखी गई है ग्रेजुएशन, यानी कि स्नातक। जो भी विद्यार्थी, जो भी युवा साथी जो स्नातक के अंतिम वर्ष में है या स्नातक के एग्जाम क्लियर कर चुका है, यानी डिग्री क्लियर कर चुका है, चाहे वह साइंस बैकग्राउंड से हो सकता है, चाहे वह आर्ट्स बैकग्राउंड से हो सकता है, कॉमर्स बैकग्राउंड से हो सकता है या अदर फील्ड से हो सकता है, जिसने भी अपनी ग्रेजुएशन पूरी कर रखी है वह इस एग्जाम के लिए क्वालिफाइड है, वह इस एग्जाम को दे सकता है, इस एग्जाम को क्लियर करके RAS बन सकता है, राजस्थान का प्रशासनिक अधिकारी के रूप में वह नियुक्त हो सकता है। तो सबसे पहले तो आती है ग्रेजुएशन कि हमारी इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, तो योग्यता क्लियर होगी ग्रेजुएशन। लेकिन जब हम ग्रेजुएशन करने के बाद आरएस के बारे में सोचते हैं तो शायद मुझे लगता है कि यह हमारा जो सोचना या तैयारी करने का जो समय है वह काफी लेट हो चुका है। हमें तैयारी करनी चाहिए जब हम टेन प्लस टू या तो टेन प्लस टू को क्लियर कर लें, या यह कहें कि हम ग्रेजुएशन के प्रथम वर्ष में जब हम एडमिशन लेते हैं, जब हमारी डिग्री शुरू होती है, उसी समय हम साथ साथ जो है RAS की तैयारी को शुरू करें। क्योंकि अभी हाल ही में राजस्थान में जो है टेन प्लस टू का ट्वेल्थ का रिजल्ट भी आया है और सीबीएसई के भी टेन प्लस टू के रिजल्ट आए हुए हैं। तो हर विद्यार्थी जो है, जो साइंस वाला है वह डॉक्टरी इंजीनियरिंग सेक्टर में जाना जाएगा, लेकिन जो आर्ट्स वाले हैं जो कि डिग्री करेंगे, चाहे वह रेगुलर यूनिवर्सिटी में करते हैं, चाहे वह प्राइवेट जो है डिग्री करते हैं, उन विद्यार्थियों को अभी से ही जो है RAS की तैयारी शुरू कर लेनी चाहिए। यानी कि टेन प्लस टू के बाद में मन में एक ही लक्ष्य रखना है कि मुझे RAS बनना है और मेरी ग्रेजुएशन के साथ-साथ मैं RAS की तैयारी शुरू कर लूं, ताकि जब मेरी ग्रेजुएशन क्लियर होगी या जब मैं ग्रेजुएशन के अंतिम वर्ष में होऊँगा और जब RAS की वैकेंसी आती है और मैं यदि उस समय RAS का एग्जाम देता हूं, तो निश्चित रूप से उन युवाओं से मैं कई गुना ज्यादा आगे होऊँगा, कई प्रतिशत तैयारी मेरी ज्यादा होगी जो कि अभी RAS बनने का सपना देख रहे हैं या जो ग्रेजुएशन के बाद अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं। तो इसीलिए सबसे पहला जो है वह है कि जो भी युवा जिन्होंने टेन प्लस टू क्लियर करी है वह RAS बनने का यदि जिनका सपना है, राजस्थान की एक प्रतिष्ठित सेवा में जाने का जो एक सपना है, वह सपना अभी से ही देख ले, उसी को ही अपना लक्ष्य निर्धारित करें और उसी की तैयारी में जुटें। अब जब तैयारी में जुटते हैं, तैयारी की शुरुआत करते हैं, तो तैयारी की शुरुआत कहां से करें, यह सबसे इंपॉर्टेंट है। कौन सी किताबें पढ़ें, कौन से नोट्स पढ़ें, कौन से कोचिंग्स को जो है हम फॉलो करें, किस टीचर को हम फॉलो करें, या कौन सी पत्र पत्रिकाओं का हम वाचन करें, यह भी कई साथ आता है। और जब हम RAS का सिलेबस देखते हैं तो बहुत विस्तृत सिलेबस नजर आता है, कई विषयों का उसमें समावेश होता है। तो कई बार तो विद्यार्थी शुरू तो कर देता है तैयारी करना, लेकिन जैसे जैसे वह नए नए विषयों के साथ जो है सामना करता है, जब वह नए नए विषयों का अध्ययन करता है, तो कई बार वह डीमोटिवेट भी हो जाता है कि यार ये तो मैंने कभी पढ़ा ही नहीं, ये तो मेरा विषय ही नहीं रहा, अब मैं इसको कैसे तैयार करूंगा। और जब वह दूर पुराने प्रश्न पत्रों को देखता है, प्रश्नों की जो है भाषा शैली को देखता है, तो कई बार अपने आप को डीमोटिवेट कर लेता है और बीच में ही जो है अपनी तैयारी को या तो रोक देता है या फिर जितने एफर्ट्स चाहिए एक RAS बनने के लिए, जितनी तैयारी RAS बनने के लिए चाहिए वह नहीं कर पाता है और उसके परिणाम स्वरूप जो वह सपना लेके चला था, जिस मंजिल या लक्ष्य को पाने के लिए वह आगे बढ़ रहा था, वह उसमें सफल नहीं हो पाता। तो ऐसे सभी युवा साथी जिनके मन में RAS एग्जाम की तैयारी को लेके, RAS को लेके कोई भी डाउट है, तो वह आज हम इसमें क्लियर करने वाले हैं कि किस तरह से हमें RAS की तैयारी की शुरुआत करनी। पहले तो ये क्लियर हो गया कि कौन RAS की तैयारी शुरू कर सकता है और RAS की तैयारी कब शुरू करनी चाहिए। तो ये जो वर्तमान का समय, जिन्होंने ग्रेजुएशन कर ली है या जिन्होंने ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया है, दोनों अभी से ही तैयारी की शुरुआत करें, क्योंकि जो आने वाली वैकेंसी है, जो RAS की जो नवीन भर्ती हमारे राजस्थान में आने वाली है, वह निश्चित रूप से उन युवाओं के लिए जो है वरदान साबित होने वाली है, उन युवाओं के लिए वह एक मंजिल साबित होने वाली है जिन्होंने ग्रेजुएशन कर ली है या ग्रेजुएशन के अंतिम वर्ष में वह जो है पढ़ रहे हैं, अंतिम वर्ष में हैं, या केवल या फिर कहीं ऐसे हैं जो कि एग्जाम्स केवल बाकी है, तो उन सभी के लिए यह जो क्लास या जो यह वीडियो है वह यूजफुल रहने वाला है। तो देखिए RAS की तैयारी कैसे करें, तो सबसे पहला जो है इस क्वेश्चन मार्क को हमें हटाना है कि कैसे करें। इसके लिए सबसे पहला है परीक्षा पैटर्न को समझना कि RAS का परीक्षा पैटर्न क्या है। तो RAS का परीक्षा पैटर्न जो है वह इस प्रकार से है। सबसे पहले यह समझना कि RAS परीक्षा पैटर्न जो कि तीन चरणों में होती है, तीन चरणों में होती है। एक होती है प्रीलिम्स यानी कि प्रारंभिक परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा यह एमसीक्यू बेस्ड परीक्षा होती है जिसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न, एमसीक्यू प्रश्न, मल्टी चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो यह है प्रारंभिक परीक्षा। और यह केवल एक जो है क्या होती है, ओनली क्वालिफाइड एग्जाम होता है कि आपको इसको क्वालिफाई करना है और क्वालिफाई करने के बाद आपको मुख्य परीक्षा में बैठना है। पॉइंट। तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि जब भी RAS की परीक्षा होती है तो सबसे पहले जो है प्री का एग्जाम कंडक्ट होता है, प्रारंभिक परीक्षा होती है जो कि एमसीक्यू बेस यानी कि मल्टी चॉइस क्वेश्चन बेस होती है और जिसका उद्देश्य केवल उस परीक्षा को क्वालिफाइड करना है, उस परीक्षा को क्लियर करना है और इसको क्वालिफाई करके या इसको क्लियर करके हम मुख्य परीक्षा में आ जाएं। तो इसलिए जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं वह प्री की तैयारी करें, लेकिन प्री की तैयारी के साथ-साथ मेंस की तैयारी को जो है महत्व दें, क्योंकि कई बार विद्यार्थी प्री की तैयारी करता है, प्री क्लियर कर देता है, लेकिन मेंस की तैयारी के लिए उसके पास इतना समय नहीं होता है कि वह मेंस के सभी विषय को या पूरे सिलेबस को क्लियर कर ले, और वह प्री तो क्लियर कर जाता है लेकिन मेंस क्लियर नहीं करना। तो इसलिए हमें प्री के पैटर्न को समझना है, प्री की तैयारी के साथ-साथ मेंस की तैयारी भी क्या करनी है, शुरू करनी होती है। कैसे करनी होती है उस पर बारे में बात करेंगे। अब आता है मेंस, जिसे हम मुख्य परीक्षा कहते हैं। मुख्य परीक्षा, और यहां जो है एक लिखित परीक्षा होती है। लिखित परीक्षा होती है जिसमें पूरा राइटिंग स्किल आपका देखा जाता है कि आपने जो अध्ययन किया है, जो पढ़ा है, उसको किस तरह से शब्दों में लिख सकते हैं और इसके लिए भी निश्चित शब्द सीमा में कैसे आप लेखन शैली को अच्छा कर सकते हैं, अच्छी लेखन शैली के माध्यम से इस परीक्षा को क्लियर करना होता है। यह लिखित परीक्षा होती है और यह जो है परीक्षा 2021 के यदि सिलेबस के अकॉर्डिंग बात करें तो यह 800 अंकों की परीक्षा होती है। कितने अंकों की? 800 अंकों की होती है। और इसके बाद जो होता है वह होता है इंटरव्यू, साक्षात्कार, 100 अंक का होता है। क्लियर? अब देखिए तीनों में यदि हम बात करें, देखिए एग्जाम में बात करते हैं, यहां 150 200 क्वेश्चन का होता है, यहां 800 अंकों का होता है और यहां 100 अंकों का होता है। जिसमें से यदि हम प्री को छोड़ दें, प्री केवल एक क्वालिफाई एग्जाम है, हमें क्वालिफाई क्लियर करना है कि हम प्री पास हैं और मुख्य परीक्षा में बैठे। लेकिन जो मुख्य बात है, जो एक RAS बनने के लिए सबसे ज्यादा महत्व जो है वह है मेंस एग्जाम, मुख्य परीक्षा, जो कि 800 अंकों का है। और यदि आपने मुख्य परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर लिए तो इंटरव्यू केवल आपकी क्या औपचारिकता रह जाती है। इंटरव्यू में आपने बैठे हैं, निश्चित रूप से आप जो है RAS अधिकारी बनेंगे, क्योंकि मुख्य परीक्षा ही आपका रिजल्ट तय करती है कि अब आप RAS बनेंगे, आरपीएस बनेंगे, आरटीएस बनेंगे या अधीनस्थ सेवा में जाएँगे, यहां तय मुख्य परीक्षा से ही होता है और मुख्य परीक्षा ही तय करेगी आप किस श्रेणी में जाएंगे। अब साक्षात्कार जो होता है, यह इसमें वेरिएशन आ जाता है कि आपको आरएस में सेलेक्ट होना था, लेकिन मुख्य परीक्षा में कम नंबर आ गए तो आपको मुख्य आरएस नहीं मिलके आरपीएस मिल जाए, आरटीएस मिल जाए। तो ये सब जो है बात की बातें, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है वह है प्री और मेंस। प्री जो हमें क्लियर करना है और मेंस जो हमें अच्छे अंकों से पास करना है। और मेंस में अच्छे अंक आ गए तो निश्चित रूप से इंटरव्यू में भी अच्छे अंक आएंगे और मेंस और इंटरव्यू इन दोनों के अंकों का जो योग होगा यही आपके RAS की क्या होगी, मेरिट बनाएगा कि आप RAS की परीक्षा में किस मेरिट पर हैं, कौन से स्थान पर है, कि पहला स्थान है, दूसरा है, सौवा है, दसवां है, या जो भी स्थान जो आपको मिलेगा वह मेंस और इंटरव्यू के अंकों के आधार पर मिलेगा। तो ये तो था RAS का परीक्षा पैटर्न। अब देखिए परीक्षा पैटर्न के साथ ही हमें सिलेबस को भी समझना है। अब समझना आगे की कहानी कि RAS परीक्षा का पाठ्यक्रम, हम कह रहे हैं कि RAS में मुख्य रूप से प्री और मेंस और इंटरव्यू है, लेकिन प्री और मेंस का जो है एक सिलेबस, क्लासिफाइड सिलेबस जो कि आरपीएससी के द्वारा जारी किया जाता है और उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें जो है परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब देखिए समझना कि RAS परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है वह है, सबसे पहले प्रारंभिक परीक्षा की बात करें। प्रारंभिक परीक्षा में जो है सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान के संबंध में जो है 200 अंकों का एक एमसीक्यू लेवल का या एमसीक्यू बेस्ड पेपर होता है, जो हमें क्या करना होता है, क्लियर करना होता है। यानी कि यह जो है प्रारंभिक परीक्षा जो है यह सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान की परीक्षा होती है, जिसमें 200 अंकों के एमसीक्यूज वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसकी समय सीमा होती है तीन घंटे में आपको 200 अंकों के प्रश्न करने होते हैं। और इसमें प्रश्नों की जो संख्या होती है वह 150 प्रश्न होते हैं। प्रश्नों की संख्या कितनी होती है? 150 प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, जिनका अंक भार कितना होता है, 200 अंक होता है।
और अब इसमें से आप कितने अंक प्राप्त करते हैं जो कि क्वालिफाई के लिए आवश्यक है। और सामान्यतः यदि आप 200 में से 100 से अधिक अंक लाते हैं तो निश्चित रूप से आप इस एग्जाम को क्लियर कर जाते हैं। तो देखिए, प्री में हमारा जो टारगेट है वह केवल क्वालिफाई करने तक रहना चाहिए, हमें इसमें मेरिट में नहीं आना है, क्योंकि जितना समय आप प्री में लगाएँगे उससे अच्छा है कि वह समय आप मेंस में लगाएँगे। तो आप कहेंगे सर जब प्री क्वालिफाई करना है तो प्री में भी तो पूरा सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। निश्चित रूप से पढ़ना पड़ेगा, लेकिन प्री के साथ मैंने कहा आपको मेंस की मुख्य परीक्षा की भी तैयारी करनी होती है, तो कैसे करनी होती है उस पर हम बात करते हैं। तो देखिए, मुख्य परीक्षा की बात करें तो मुख्य परीक्षा, मुख्य जो परीक्षा होती है इसमें कुल चार पेपर होते हैं। पहला पेपर होता है सामान्य अध्ययन फर्स्ट, दूसरा सामान्य अध्ययन सेकंड, तीसरा सामान्य अध्ययन थर्ड और चौथा होता है सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी। और यह तीनों ही 200-200 अंकों के, सॉरी, ये चारों पेपर 200-200 अंकों के होते हैं और तीन घंटे की समय अवधि होती है, यानी कि टोटल जो है 800 अंक का जो है आपका क्या होता है, मेंस एग्जाम होता है। और ये जो 800 अंक हैं, ये 800 अंक ही तय करते हैं कि आप RAS बनेंगे या नहीं है। यदि आप मेंस क्लियर करते हैं और अच्छे अंकों से क्लियर करते हैं और साक्षात्कार के लिए आप जो है इन्वॉल्व होते हैं, साक्षात्कार के लिए आप बुलाए जाते हैं, और मेंस में यदि आपने 800 में से 400 और इससे अधिक अंक प्राप्त कर लिए तो निश्चित रूप से आप जो है RAS में सेलेक्ट होंगे। तो देखिए, प्री में क्या ध्यान रखना है, प्री में आपको यह ध्यान रखना है कि मुझे जो है 100 से अधिक अंक कैसे मिले, कि मैं किस तरह से प्री की तैयारी करूँ कि मुझे 100 से अधिक अंक मिल जाए, यानी कि मैं इस प्री को क्लियर कर जाऊँ। और मेंस में यह टारगेट रखना कि मैं 800 में से कितने अधिकतम अंक, 800 में से कितने अधिकतम अंक जो है प्राप्त करूँ ताकि मैं RAS के लिए सेलेक्ट हो जाऊँ, साक्षात्कार में भी मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़े। तो देखिए, मेन एग्जाम होता है आपका मेंस, और मेंस में 800 अंकों में से जिसने भी 400 या इससे अधिक अंक प्राप्त किए वह निश्चित रूप से सफल हुआ है। और मैं हर विद्यार्थी से यही बात करता हूं कि आप प्री की अपेक्षा मेंस को समय ज्यादा दें, मेंस के लिए अपनी रणनीति बनाएँ और मेंस को टारगेट बनाएँ।
क्लियर? अब देखिए, जब हम कह रहे हैं कि मेंस को ही टारगेट बनाना है तो फिर प्री की इतनी जो है ज्यादा समस्या ये आती है कि कई विद्यार्थी प्री को क्लियर ही नहीं कर पाते। तो अब इसको भी समझना कि जब हम परीक्षा योजना देखते हैं, सिलेबस को देखते हैं, प्री के सिलेबस को देखें, मेंस के सिलेबस को देखें और दोनों का पहली बार अच्छे से विश्लेषण करें। जब भी आप परीक्षा की तैयारी करना शुरू करें, चाहे वह आज से ही परीक्षा की तैयारी आप RAS की शुरू कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो परीक्षा के पैटर्न को समझना कि परीक्षा तीन चरणों में आयोजित होती है, प्री, मेंस और इंटरव्यू। हमें मेंस को टारगेट बनाना है, प्री को क्वालिफाई करना है और साक्षात्कार के लिए अपीयर होना है। क्लियर? अब जब हमने परीक्षा की योजना को समझ लिया, परीक्षा के पैटर्न को समझ लिया, तो उसके बाद हमें सिलेबस को समझना है। अब आज जब सिलेबस की बात आती है तो सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वह है कि सिलेबस को कैसे समझें। सिलेबस देखा जाए तो प्री में भी काफी सारे सब्जेक्ट्स हैं, मेंस में भी कई सब्जेक्ट्स आपको मिलते हैं। कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसका अध्ययन आपने पहले से कर रखा होता है, तो कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं जिसके बारे में आप लोग जानते भी नहीं है, पहली बार सुना होगा या उसके बारे में कभी पढ़ने का मौका नहीं मिला। चाहे वह मैनेजमेंट को लेके बात करें, साइकोलॉजी को लेके हम बात करेंगे, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को लेके बात करें, योग को लेके बात करें, खेल को लेके बात करें, ये ऐसे विषय हैं जो कि बहुत कम विद्यार्थी अपने जो है शैक्षणिक समय में पढ़ते हैं। जब वह स्कूली या कॉलेज शिक्षा करते हैं तो उसमें इन विषयों का बहुत कम अध्ययन कर पाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें जब हम प्री की तैयारी करें, मेंस की तैयारी करें, तो सिलेबस का विस्तृत अध्ययन करें। चाहे इसमें केवल एक प्रिंट निकाल के उसके टॉपिक्स को नहीं समझना, हमें सिलेबस को इस तरीके से समझना है कि कौन से भाग हैं जो प्री और मेंस दोनों में कॉमन है, और जो प्री और मेंस कॉमन है पहले उनको तैयार करें, और जो प्री और मेंस दोनों में उनको मेंस के अकॉर्डिंग तैयार करेंगे तो प्री की तैयारी अपने आप हो जाएगी। और यदि आपने प्री में मेंस के अकॉर्डिंग टॉपिक्स का अध्ययन किया है तो मैं आपको निश्चित रूप से कह रहा हूं कि 50% आपकी मेंस की तैयारी हो जाएगी और प्री आप इजीली क्वालिफाई कर दें। तो अब जब आप तैयारी की शुरुआत करते हैं तो कहां से करें कि सर प्री में भी सब्जेक्ट है, हमने प्री के सब्जेक्ट को भी अलग कर दिया, प्री के टॉपिक्स को अलग कर दिया, मेंस के टॉपिक को अलग कर दिया, और प्री और मेंस के जो कॉमन टॉपिक है उनको अलग कर दिया। तो देखिए, सबसे पहले जब भी आप परीक्षा की तैयारी करें तो सबसे पहले आपका विषय आधारित जो है फ्लो चार्ट होना चाहिए। फ्लो चार्ट किस तरह से होना चाहिए? RS पाठ्यक्रम ऑब्लिक टॉपिक्स, जिसमें तीन पोर्शन बनाए। सबसे पहला प्री प्लस मेंस, कि कौन से RAS के टॉपिक्स हैं जो प्री और मेंस दोनों में, चाहे वह राजस्थान के संबंध में हो सकते हैं, भारत के संदर्भ में हो सकते हैं, इतिहास के संदर्भ में हो सकते हैं, राजनीतिक विज्ञान के संबंध में हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप प्री प्लस मेंस के टॉपिक्स को जो है अलग करें। उसके बाद दूसरा पॉइंट, जो प्री के टॉपिक हैं जो प्रारंभिक परीक्षा में ही पूछे जाएंगे, अन्य मुख्य परीक्षा में या इंटरव्यू में जिनका महत्व नहीं रहता है, जैसे मेंटल एबिलिटी है, मैथ्स है, ये तो यह केवल प्री के हैं। और उसके बाद वे विषय या टॉपिक्स जो केवल किसमें पूछे जाते हैं, मेंस में। यदि आपने सबसे पहले RAS के पाठ्यक्रम और टॉपिक का विभाजन कर दिया कि प्री और मेंस में कौन से, प्री में कौन से और मेंस में कौन से, तो आपका जो है 90% सिलेबस क्लियर हो जाएगा कि आपने सिलेबस का विश्लेषण कर लिया है, सिलेबस को जो है समझ लिया है, अब बस सिलेबस पर काम करने की जरूरत है। अब शुरुआत कहां से करें? शुरुआत यहां से करें कि सबसे पहले जो प्री और मेंस के टॉपिक है उनको अच्छे से तैयार करें और इन टॉपिक को मेंस के अकॉर्डिंग तैयार करें कि मेंस में क्या-क्या पूछा जा सकता है, कैसे प्रश्न आते हैं। तो सामान्यतः यदि हम मेंस का पैटर्न देखें तो प्रश्नों का जो पैटर्न है वह पैटर्न रहता है 15 शब्द, 50 शब्द और 100 शब्द। ये तीन प्रकृति के प्रश्न हमें पूछे जाते हैं ए, बी और सी कैटेगरी के, जिसमें 15 शब्द के भी प्रश्न होते हैं, 50 शब्द के भी होते हैं और 100 शब्द की उत्तर सीमा होती है, इतने शब्दों में आपको उत्तर। और जब आप प्री और मेंस पढ़ें तो उस समय आप इन प्रश्नों को विशेष महत्व दें कि 15 शब्द के और 50 शब्द के क्या प्रश्न बन सकते हैं और इनका अच्छा उत्तर क्या हो सकता है, क्योंकि मेंस में जो है आपकी लेखन शैली और आपके शब्दकोश को देखा जाता है कि आपने उत्तर लिखते समय कौन से शब्दों का प्रयोग किया है, किस प्रकार के शब्दों को महत्व दिया है और किस क्रम में, किस फ्लो में आपने उत्तर को लिखा है। तो इसीलिए जब आप प्री और मेंस की तैयारी करें तो 15 से 50 शब्दों वाले प्रश्नों को ज्यादा महत्व दें और उसके बाद 100 शब्द के जो है, जब आपका टॉपिक पूरा हो जाए तो कोशिश करें उस टॉपिक में से 100 शब्द का क्या प्रश्न या 100 शब्द में जो उत्तर लिखने का वाला है वह प्रश्न क्या बन सकता है। तो हमें सबसे पहले प्री और मेंस को समझना है। उसके बाद जब भी समय मिले उसमें केवल प्री में, जैसे मैथ्स का पोर्शन है, मेंटल एबिलिटी का पोर्शन है, या कुछ ऐसे टॉपिक है जो केवल प्री में है, मेंस में नहीं है, तो उनको भी समय दें। यानी कि हम RAS की जब तैयारी करें तो हमारा जो है टाइम मैनेजमेंट जो है, जो हमारा पढ़ने का समय है, उसको हम तीन भागों में डिवाइड करें कि एक भाग पोर्शन में हम प्री और मेंस दोनों के टॉपिक वाला जो है पोर्शन है उसका पढ़ेंगे, एक पोर्शन जिसमें हम सिर्फ प्री को पढ़ेंगे और एक पोर्शन जिसमें हम प्री के अलावा जो मेंस के टॉपिक है, जैसे हिंदी है, इंग्लिश से जो चौथा पेपर है, वह भी हमें प्री के साथ ही तैयार करना होता है, क्योंकि चौथा पेपर जो होता है, फोर्थ पेपर जो सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी का जो होता है, यह सबसे ज्यादा मेंस में नंबर दिलाने वाला होता है। मेंस में सबसे अच्छे नंबर फोर्थ पेपर में आते हैं और फोर्थ पेपर जिनका बहुत अच्छा होता है, निश्चित रूप से वह मेंस को अच्छे अंकों से क्लियर करता है। तो इसीलिए हमें जब अपनी दिनचर्या बढ़ाएं, जब हमने पढ़ने का समय हम दें, तो उसमें हम केवल प्री को नहीं पढ़ें, प्री और मेंस को नहीं पढ़ें, मेंस को हम तीनों को डिवाइड करें। यदि मॉर्निंग सेशन में हम प्री और मेंस को पढ़ रहे हैं तो इवनिंग सेशन में हम जो है प्री को भी टाइम दें और नाइट में हम मेंस को टाइम, क्योंकि लिखने के नंबर है, मेंस में लिखने के नंबर है, लेखन शैली के नंबर होते हैं। और इसीलिए जब विद्यार्थी केवल जब तैयारी करता है तो वह प्री को पढ़ता है या सिर्फ मेंस को पढ़ता है, तो कई बार वह मेंस की इतनी अच्छी तैयारी तो कर लेता है, लेकिन प्री के में वह सेलेक्ट नहीं हो पाता, प्री क्लियर नहीं कर पाता और वह डीमोटिवेट हो जाता है। तो इसलिए हमें जब तैयारी शुरू करें तो हम तीनों ही पोर्शन को लेके चलें, प्री प्लस मेंस को लेके चलें, प्री के टॉपिक्स लेके चलें और मेंस के टॉपिक साथ-साथ लेके चलें। हाँ, प्री वाले को कम समय दीजिए, प्री प्लस मेंस को सबसे ज्यादा समय दीजिए और उसके बाद मेंस को समय दीजिए, प्री को कम समय दीजिए, लेकिन समय निश्चित रूप से नियमित रूप से आपको देना है जब आप तैयारी की शुरुआत करते हैं। अब कहते हैं कि सर प्री और मेंस की जब हम तैयारी करें तो कौन से टॉपिक से हम लोग शुरुआत करें? तो जब आप पेपर का पैटर्न देखते हैं और जब हम RAS की तैयारी कर रहे हैं तो RAS में राजस्थान का पोर्शन सबसे ज्यादा पूछा जाता है, चाहे वह करंट अफेयर्स को लेके हो, चाहे वह इतिहास को लेके हो, चाहे भूगोल को लेके हो, अर्थशास्त्र हो। तो सबसे पहले तो आप सिलेबस का डिवाइडेशन करें। डिवाइडेशन का मतलब है कि जब आप प्री और मेंस का अध्ययन कर रहे हैं तो आपका सिलेबस का डिवाइडेशन आपका होना चाहिए। कैसे होना चाहिए, अब मैं आपको एक एक डिवाइडेशन समझाता हूं, प्री के अकॉर्डिंग समझाऊंगा, उसी को आपको मेंस में फॉलो करना है। कैसे डिवाइडेशन करना है तो देखिए, यहां जो RAS परीक्षा की जो तैयारी की शुरुआत है, इसकी शुरुआत हमें प्री और मेंस के अकॉर्डिंग हमको करनी होती है। तो इसकी शुरुआत में आप जो है सबसे पहले जो राजस्थान के टॉपिक्स है, विषय है, चाहे वो इतिहास है, कला संस्कृति है, उनको सबसे पहले अलग करें, राजस्थान के पोर्शन को अलग करें कि राजस्थान के संदर्भ में मुझे कौन-कौन से विषयों के बारे में पढ़ना है, कि पॉलिटी में क्या पढ़ना है, Geography में क्या पढ़ना है, इकोनॉमिक्स में क्या पढ़ना है, हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, आर्ट एंड कल्चर में क्या पढ़ना है। तो एक तो सबसे पहले राजस्थान के टॉपिक है उनको अलग करें। उसके बाद भारत के संदर्भ में जो टॉपिक है उनको अलग करें। उसके बाद विश्व के संबंध में जो टॉपिक है उनको अलग करें और उसके बाद विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के कौन से टॉपिक हैं वह। अब इसमें ध्यान रखना कि इसमें प्री के टॉपिक भी होने चाहिए और मेंस के टॉपिक भी होने चाहिए कि प्री में कौन-कौन से हैं और मेंस में कौन-कौन से हैं, दोनों की एक सारणी बना दीजिए कि राजस्थान के संबंध में जब राजस्थान का इतिहास कर पढ़ रहे हैं आप तो राजस्थान के इतिहास में प्री में कौन से हैं और मेंस में, और जो कॉमन है तो पहले कॉमन को पढ़ें और जो कॉमन नहीं है, जो प्री में है तो उसको भी टाइम देना है, जो मेंस में है उसको भी हमें टाइम देना है। तो इससे पता चलेगा कि हमारा सिलेबस साथ-साथ कंप्लीट हो रहा है। और जब हम ऐसी तैयारी करते हैं तो एक बार नहीं, सिलेबस को हम तीन बार पढ़ते हैं। प्री के अकॉर्डिंग भी पढ़ रहे हैं, मेंस के अकॉर्डिंग भी पढ़ रहे हैं, प्री प्लस मेंस के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं। और जब एक ही चीज को हम एक ही विषय वस्तु को तीन श्रेणियों में पढ़ते हैं तो हमें ये क्लियर होता है कि अब किसमें ज्यादा दम है, कौन सा पोर्शन हमें अच्छे से तैयार करना है, कौन सा पोर्शन हमें ज्यादा नंबर दिलाएगा कि कम पढ़कर हम प्री क्लियर कर लेंगे और मेंस में अधिक अंक हम प्राप्त करेंगे। तो क्लियर हो चुका है कि हमें सबसे पहले प्री और मेंस को इसके अकॉर्डिंग बांटा। अब देखिए, अब मैंने जो है आप लोगों को तैयारी की शुरुआत करने के लिए प्री के सिलेबस को एक क्लासिफाइड किया है, आगे डिवाइड किया है, ताकि आप जब शुरुआत करें तो उसी प्रकार से शुरुआत करें जिस तरीके से हम जो है आपको बता रहे हैं। अब मैंने प्री के सिलेबस को डिवाइड किया, कैसे डिवाइड किया समझना। प्री में देखिए, प्री में सबसे पहले मैंने राजस्थान का पोर्शन लिया है क्योंकि राजस्थान का एग्जाम है। तो जो राजस्थान है तो राजस्थान के संदर्भ में क्या-क्या आपसे पूछा जाएगा? तो एक तो राजस्थान के संदर्भ में पूछा जाएगा राजस्थान का इतिहास एवं कला संस्कृति, जिसमें राजस्थान की हिस्ट्री होगी या राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर के प्रश्न आएंगे, जो सिलेबस में टॉपिक वाइज आपको दे रखे होते हैं। उसके बाद दूसरा पोर्शन है राजस्थान का भूगोल। राजस्थान के भूगोल के संदर्भ में जो टॉपिक्स दे रखे हैं उनके बारे में पूछे। उसके बाद राजस्थान की राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था को आपसे पूछेगा और उसके बाद राजस्थान की अर्थव्यवस्था को लेके जो है प्रश्न, यानी कि राजस्थान के संदर्भ में आपको चार विषयों के बारे में पूछा जाएगा। इतिहास, कला, संस्कृति के बारे में, भूगोल के बारे में, राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में और राजस्थान की अर्थव्यवस्था के बारे में। तो सबसे पहले तो आपको इनको तैयार करिए कि राजस्थान के इतिहास और कला संस्कृति में प्री में क्या है, मेंस में क्या है और प्री प्लस मेंस में क्या है। और जो प्री प्लस मेंस में उनको तैयार ज्यादा समय दीजिए, जो केवल प्री में उसको कम समय दीजिए और जो मेंस में तो उसको भी समय दीजिए। कब? जब आप तैयारी शुरुआत करते हैं, यानी कि नियमित रूप से आप तीनों पोर्शन को पढ़ें। तो एक तो राजस्थान को अलग कर दिया, तो राजस्थान के प्री में यही टॉपिक है या यही विषय है जिसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। क्लियर? इसके बाद जो आता है दूसरा आता है भारत का, कि आपके सिलेबस में भारत के संदर्भ में क्या है, कि भारत के संदर्भ में आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो एक तो आपको भारत का इतिहास पढ़ना होगा, भारत का भूगोल पढ़ना होगा, भारत का भारतीय संविधान पढ़ना होगा, राजनीतिक व्यवस्था और शासन प्रणाली पढ़ना होगा और साथ में भारतीय अर्थव्यवस्था को भी पढ़ना होगा। तो ये जो है पांच पॉइंट्स जो है या पांच विषय के बारे जो भारत के संदर्भ में आपको पढ़ना। इसमें भी प्री में कौन-कौन से हैं यह भी क्लियर होने चाहिए, मेंस में कौन-कौन से यह भी क्लियर होने चाहिए और प्री प्लस मेंस उनमें कौन-कौन से इनके टॉपिक है यह भी क्लियर होना चाहिए। और फिर प्री प्लस मेंस के टॉपिक्स को पढ़िए, प्री वाले को पढ़िए और मेंस वाले को पढ़िए, तो एक साथ आपको प्री और मेंस दोनों की तैयारी होगी। तो अब आपको पहले तो राजस्थान के संदर्भ में क्लियर होना चाहिए कि राजस्थान के संदर्भ में क्या पढ़ना है, फिर भारत के संदर्भ में क्या पढ़ना है यह भी क्लियर होना चाहिए प्री और मेंस के। उसके बाद बात करते हैं विश्व के संदर्भ में। तो देखिए विश्व के संदर्भ में आपको विश्व की Geography पढ़नी होती है, विश्व का भूगोल पढ़ना होता है। तो विश्व के संदर्भ में आप प्री में बात करेंगे तो केवल भूगोल है, लेकिन जब आप मेंस में पढ़ते हैं तो विश्व के संदर्भ में आपको विश्व की इतिहास, वर्ल्ड हिस्ट्री भी पढ़नी पड़ती है और अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी आपको पढ़ने पड़े कि भारत के विश्व के कौन-कौन से देशों के साथ संबंध है, भू राजनीतिक संबंध कौन से हैं, आर्थिक संबंध कौन से हैं, राजनीतिक संबंध कौन से हैं, सांस्कृतिक संबंध कौन से हैं और कौन-कौन से वैश्विक संगठन है, यह हमें मेंस में पूछे जाते हैं। लेकिन प्री में केवल वह आपसे Geography, विश्व की Geography. तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि जब हमें प्री पूछा जाएगा तो केवल विश्व की Geography पूछी जाएगी, वर्ल्ड Geography के अलावा कुछ भी नहीं आएगा, जबकि मेंस में वर्ल्ड Geography के साथ अन्य। तो अब जब आप विश्व की Geography पढ़ें तो प्री और मेंस के साथ पढ़ें, और जब आप अंतर्राष्ट्रीय संबंध पढ़ते हैं तो वह केवल मेंस के अकॉर्डिंग पढ़ें, या वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ते हैं तो मेंस के अकॉर्डिंग पढ़ें, प्री के संबंध में नहीं पढ़ें, क्योंकि प्री में हमारे सिलेबस में नहीं है, तो प्री में प्रश्न नहीं आएगा, केवल कहां आएगा, मेंस में आएगा। इसके बाद विज्ञान और प्रौद्योगिकी को पढ़े, यानी कि साइंस और टेक्नोलॉजी को पढ़ें, तो यह भी प्री और मेंस के अकॉर्डिंग पढ़ें। उसके बाद तार्किक विवेचना, मानसिक योग्यता और आधारभूत संख्यात्मक दक्षता है, तो यह जो है किसका भाग है, प्री का भाग है, तो इनको प्री के हिसाब से ही पढ़ें, मेंस के हिसाब से नहीं पढ़ें। क्लियर हो गया? तो अब आपको एक एक चीजें क्लियर हो रही होगी कि किस तरह से प्री और मेंस का अध्ययन करना है, किस तरह से मुझे प्री को पढ़ना है, किस तरह से मुझे मेंस को पढ़ना है। और इसके बाद जो है आपको समसामयिक घटनाओं को पढ़ना है, जिसको हम बोलते हैं करंट अफेयर्स। और सबसे ज्यादा महत्व वर्तमान के एग्जाम्स में तो वह करंट का है, जिसमें राष्ट्रीय स्तर का करंट पूछा जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का करंट पूछा जाएगा और प्रादेशिक घटनाओं के संबंध में जो करंट अफेयर्स है वह पूछा जाएगा, यानी कि राजस्थान का करंट अफेयर्स पूछा जाएगा, जिसमें घटनाएं हो सकती हैं, मुद्दे हो सकते हैं, व्यक्तित्व हो सकते हैं, स्थान हो सकते हैं, संस्थाएं हो सकती है, खेलकूद संबंधी गतिविधियां हो सकती हैं, और भी जो करंट के इश्यूज हैं वह भी हमें पूछे जाते हैं, जिसको हम करंट अफेयर्स के माध्यम से पढ़ते हैं। तो अब आपको पूरा यहां मैंने प्री के अकॉर्डिंग बताया, अब इसी को ही प्री के साथ मेंस से जोड़कर हमको पढ़ना है। तो ये तो था RAS की तैयारी कैसे करें, किनको पढ़ना है, क्लियर। और यहां हमें यह बताता है कि यदि आपने सिलेबस को अच्छे से क्लासिफाइड कर रखा है तो आपको यह पता चलेगा कि मुझे प्री में क्या पढ़ना है और मेंस में क्या पढ़ना है, और कौन सी ऐसी विषय वस्तु है जो केवल प्री में आएगी, तो उसको कम समय दीजिए, उसको प्री के अकॉर्डिंग पढ़िए, यानी कि केवल फैक्ट फैक्ट पढ़ के चलिए, केवल जो है कॉन्सेप्ट ज्यादा रटने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो केवल मेंस में पूछे जाते हैं या प्री कम मेंस में पूछे जाते हैं तो उनमें 50 शब्द वाले या 15 शब्द वाले जो प्रश्न बन सकते हैं उनको बहुत अच्छे से तैयार कीजिए।
और उसके बाद जब पूरा टॉपिक क्लियर हो जाए, चाहे वो भूगोल का टॉपिक है, चाहे वो अर्थव्यवस्था का टॉपिक है, चाहे वो इतिहास का टॉपिक है, जैसे एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बता रहा हूँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जब आप पढ़ते हैं तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण पढ़िए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का परिणाम को पढ़िए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की घटनाओं को पढ़िए, उनके संबंधित स्थानों को पढ़िए और उसके बाद उसके स्वरूप को पढ़िए। और जब आप प्री में पढ़ेंगे तो आपसे घटना कब हुई, घटना कहाँ हुई, किस स्थान पर हुई, वहां पे कौन सी घटना हुई या उसका क्या परिणाम था, उसका क्या कारण था, इस तरह के प्रश्न, फैक्चुअल प्रश्न हमसे पूछे जाएंगे। तो प्री भी क्लियर हो गया। अब जब यही चीज आपको मेंस में पंद्रह शब्द में पूछेंगे तो आपसे पूछा जा सकता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण क्या थे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के परिणाम क्या निकले, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में महत्वपूर्ण स्थान कौन से थे, महत्वपूर्ण जो है आंदोलनकारी कौन थे, वहां के अंग्रेज अधिकारी कौन से थे। इस तरह के कई प्रश्न हमसे जो है, जो हमने अलग-अलग तरीके से पढ़ा है, उनको अलग-अलग तरीके से पंद्रह शब्द में और पचास शब्द में पूछ सकता है। लेकिन जब वह यही प्रश्न सौ शब्दों में पूछेगा तो वह लिखेगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारणों और परिणामों का उल्लेख कीजिए, तो आपने कारण और परिणाम पूछे, या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की प्रकृति को समझाइए, या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख स्थल कौन से थे उनके बारे में उल्लेख कीजिए। तो इस तरह से प्रश्न हम, तो पहले हमें जो है छोटे-छोटे किसी भी टॉपिक को छोटे-छोटे रूप में पढ़ना है, क्योंकि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। तो छोटे-छोटे टॉपिक को तैयार कीजिए, फिर उसको समाजित समायोजित करने का प्रयास कीजिए ताकि हम बड़ा उत्तर लिख सकें। सौ शब्दों के प्रश्नों को या उत्तर को रटने की आवश्यकता नहीं है, वहां हमें समझ विकसित करनी है कि प्रश्न में क्या पूछा गया है और हमें उसमें जो हमने पढ़ा है उसको समायोजित करके कैसे आंसर राइटिंग करनी है और किस तरह से हमें शब्दों का और शब्दकोश का प्रयोग करना है। धारा प्रवाह यानी व्याकरणीय गलतियां न्यूनतम हो, कम से कम हो और नहीं के बराबर हो, और एक फ्लो में एक धारा प्रवाह रूप से लेखन शैली में हम प्रश्न का उत्तर देते हैं तो निश्चित रूप से हम उन विद्यार्थियों से कई ज्यादा अंक प्राप्त करते हैं जो सामान्य तरीके से बिना किसी रणनीति के, बिना किसी जो है परीक्षा योजना के, पाठ्यक्रम योजना के अनुसार पढ़ते हैं, केवल सिलेबस को देखते हैं और सिलेबस को पढ़ते जाते हैं, सिलेबस में जो लिखा हुआ है उसको रटते जाते हैं। तो अंत में जब परीक्षा में लिखने का समय आता है, जब शब्दकोश का समय आता है, लेखन शैली का जब समय आता है, तो वह विद्यार्थी अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते और जो कि उस परीक्षा के लिए जरूरी होता है। तो इसीलिए साथियों, आज हमने केवल परीक्षा की तैयारी कैसे करें और ये जो पैटर्न बताया मैंने, यह परीक्षा की तैयारी से पहले, जब परीक्षा की तैयारी की शुरुआत होती है उससे पहले हमारा ये फ्लो चार्ट बन जाना चाहिए। हमारे रजिस्टर में सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा फ्लो चार्ट होना चाहिए कि मुझे किस सब्जेक्ट का कौन सा टॉपिक प्री के अकॉर्डिंग पढ़ना है, कौन सा प्री और मेंस के अकॉर्डिंग पढ़ना है, कौन सा मेंस के अकॉर्डिंग पढ़ना है। एक तो ये, और साथियों साथ साथ में जो फोर्थ पेपर है, जो हमारा सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी का पेपर है, इस पर सबसे ज्यादा टाइम साथ साथ दीजिए। प्री के साथ ही हमें इसकी शुरुआत, जब जिस दिन हम तैयारी शुरू करते हैं उसी दिन हम हिंदी की और अंग्रेजी की भी तैयारी करें। अब हिंदी और अंग्रेजी के लिए सबसे बड़ी जो समस्या आती है वह आती है कि इसकी जो है विषय वस्तु कहाँ से मिले। तो देखिए, इसके लिए आप कोई भी हिंदी व्याकरण की या अंग्रेजी व्याकरण की जो है किताब लीजिए, उसमें जो ग्रामेटिकल जो नियम है, जो प्रिंसिपल्स लागू होते हैं, चाहे वो संधि के संबंध में हो, समास के संबंध में हो या अन्य कोई व्याकरणीय जो है विषय वस्तु हो उसके संबंध में हो, तो उनको तो उन पुस्तक से पढ़ें। लेकिन उनके संबंध में जो एग्जाम्पल्स हैं, उनके संबंध में जो शब्द हैं, वह मासिक पत्र पत्रिकाएं जो या डेली जो हमारा अखबार आता है, उन अखबारों में जो शब्द होते हैं उन शब्दों को आप अपनी डायरी में लिखें और उन शब्दों को देखें कि वह शब्द किस हिंदी व्याकरणीय शब्द से बनाए, क्या संधि शब्द है, क्या वह समास से बनाए, क्या उसमें उपसर्ग का प्रयोग है, क्या उसमें प्रत्यय का प्रयोग है। क्योंकि हमें मेंस में हिंदी और अंग्रेजी को लिखना होता है और जब हिंदी और अंग्रेजी को लिखना होता है तो वहां पे हमारे पास शब्द नहीं होते हैं कई बार लिखने के लिए। कई बार पूछा जाता है कि कोई एक शब्द दे दिया और उसके पर्यायवाची लिखने होते तीन। जैसे उदाहरण के लिए कमल, हम कमल के पर्यायवाची याद करके जाते हैं, लेकिन वह ऑप्शन जो हमें परीक्षा में देता है वह कमल नहीं देता, वो लिखता है पंकज के लिखो। तो अब आपको यह पता होना चाहिए कि कमल को ही पंकज कहा जाता है, तो आप पंकज के लिख पाएंगे। और ये कब लिख पाएंगे, जब आपने शुरू से ही जो है परीक्षा के आधार पर जो अखबार है, न्यूज़पेपर्स हैं, इनके शब्दों का यदि आपने बहुत अच्छे से अध्ययन किया है तो निश्चित रूप से आपकी हिंदी की लेखन शैली भी अच्छी होगी। तो आप साथियों नियमित रूप से अखबार को केवल रीडिंग नहीं लगाएं, अखबार की केवल घटनाएं, व्यक्तित्व, खेल कूद को नहीं पढ़ें, उसमें जो हिंदी के शब्दों का प्रयोग होता है उन शब्दों को भी अपनी डायरी में मेंशन करें और उस शब्द के बारे में जानने की कोशिश करें कि यह शब्द जो है क्या संधि से बना हुआ है, क्या इसमें समास का प्रयोग हुआ है, क्या इसमें प्रत्यय है, उपसर्ग है, इसका मूल शब्द क्या है, यह किसी का पर्यायवाची तो नहीं है, क्या इसमें किसी प्रकार का विलोम शब्द के रूप में इसका प्रयोग किया जा सकता है क्या, या फिर इसका प्रयोग हम जब क्या ऐसे राइटिंग निबंध लिखते हैं तो इस शब्द का प्रयोग हम कहाँ कर सकते हैं। तो ये चीजें शुरू से ही हमने कर ली तो निश्चित रूप से आपका जो है पेपर, जो मेंस, जो मुख्य टारगेट है 800 नंबर में अधिकतम नंबर लाने का, वह टारगेट आपका पूरा होगा और आपकी साक्षात्कार केवल औपचारिकता रह जाएगी। आपकी उपस्थिति ही आपको जो है साक्षात्कार में जो है अच्छे अंक दिलाएगी और आपकी उपस्थिति साक्षात्कार में अच्छे अंक और आपकी लिखित परीक्षा में अधिकतम अंक आपको RAS बनाएगी। और मन चाही पोस्ट, चाहे RAS में पहली रैंक जो है वह भी अपने में से ही कोई साथी होता है वह निकाल पाता है, क्योंकि उनके पढ़ने की जो रणनीति होती है वह एक सटीक होती है, लक्ष्य को निर्धारित रखते हुए। और इसीलिए किसी ने बहुत अच्छा कहा है कि सफलता कोई चमत्कार नहीं होता, सफलता कोई चमत्कार नहीं होता, खुद को भूल जाना होता है। सफलता यूँ ही नहीं मिलती जीवन में, लक्ष्य को सटीक रखते हुए हर कदम उस तरफ बढ़ाना होता है। तो देखिए, RAS की तैयारी करने वाले युवा साथियों के लिए हम लोगों ने एक कदम जो है नहीं, हर कदम सफलता के नाम से ये जो सीरीज शुरू की है, इसमें हम नियमित रूप से RAS के सिलेबस के अकॉर्डिंग, चाहे वह राष्ट्रीय घटनाएँ हैं, अंतर्राष्ट्रीय घटनाएँ हैं, प्रादेशिक घटनाएँ जो करंट अफेयर्स के माध्यम से पूछी जाएगी, इनके बारे में नियमित हम क्लास लेके आने वाले हैं। साथ ही इतिहास, कला संस्कृति, राजनीतिक विज्ञान, प्रशासनिक व्यवस्था, चाहे वह राजस्थान के संदर्भ में है, चाहे वह भारत के संदर्भ में है, भूगोल, अर्थशास्त्र के जो विषय वस्तु जो हमारे सिलेबस में, उन विषय वस्तु के आधार पर हम नियमित रूप से learn with Madhusudan sir YouTube channel पर रात्रि 9 बजे से जो है एक सीरीज शुरू की है, जिसका नाम है हर कदम सफलता की ओर। कि जो भी RAS की तैयारी करना चाहता है, जो RAS बनना चाहता है, उन विद्यार्थियों के लिए हर कदम जो चलेगा वह सफलता की ओर चलेगा, मंजिल की ओर चलेगा। और जब RAS का एग्जाम होगा तो हम अच्छे अंक प्राप्त करेंगे और जब हमारा RAS का रिजल्ट आएगा तो उस मेरिट में हमारा भी नाम होगा। जो लक्ष्य हम लेके चल रहे हैं, जो सफलता की एक मंजिल को आधार बना के हम चल रहे हैं, उसमें निश्चित रूप से हम लोग सफल होंगे। शायद यह क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, यह जो है वीडियो आपको समझ में आया होगा कि RAS की तैयारी हम कहां से शुरू करें, कैसे करें और किस तरह से हमें पहले सिलेबस को क्लासिफाई करना। आगे हम जो है मेंस के जो टॉप विषय है, मेंस के जो चारों पेपर है, उन चारों पेपर पर भी हम विस्तार से इसी प्रकार से डिस्कस करने वाले हैं कि फर्स्ट पेपर में जो विषय है उसमें जो विषय वस्तु है, जो टॉपिक्स है, उन टॉपिक्स को कहां से पढ़ें, कौन सी किताबों से पढ़ें, किस तरह से हम उत्तर लिखें, किस तरह के शब्दों का हम प्रयोग कर सकते हैं, उस पर निरंतर हम प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं, इस पर हम आगे जो है समय-समय पर आपको Learn with Madhusudan sir YouTube channel के माध्यम से रात्रि 9 बजे बताने वाले हैं कि किस तरह से हम एक एक विषय को मजबूत कर सकते हैं, एक एक विषय को मजबूत करने के साथ साथ प्री और मेंस की तैयारी कर सफल हो सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जिसमें सफलता, हर कदम सफलता की इस सीरीज में जो नया वीडियो आएगा वह RAS के सिलेबस के किसी एक टॉपिक को आधार बनाकर उस पर हम लोग बात करेंगे, विस्तार से डिस्कस करेंगे कि प्री में क्या प्रश्न पूछा जा सकता है, यदि मेंस में पूछा जाएगा तो कैसे हमें उसका उत्तर लिखना है, और हम एक-एक टॉपिक को नियमित रूप से जो है सॉल्व करते जाएंगे और साथ में उस विषय के संबंध में कौन सी पुस्तकों का अध्ययन करना है, कौन से जो है आपको नोट्स पढ़ने हैं, किस तरह से नोट्स बनाने हैं, किस तरह से लेखन शैली का अभ्यास करना है, उस पर भी हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही और सभी साथियों को शुभ रात्रि, धन्यवाद।